सोला मार्च 1864 ब्रेटिस एस्ट्रोनॉमर जौन हर्सल ने दुनिया के सामनी एक एमिस को प्रिजन्ट किया जो कुछ ऐसा था अब अब सोच रहे होगी कि यह है क्या वेल यह एक विसाल ग्यास का बादल है जिसे इस्टाट्यो फ्लिवर्टी नेबुला की नाम से जाना जाता जिसका मतलब कि यहां से लाइट को भी हम तक पहुंचने में नौजर सालों का समय लग जाएगा इसे आप एक स्टलर नर्शरी भी कह सकते हूं जहां हर वक्त नए तारे बन रहे हैं लेकिन यह हमसे इतना दूर है कि हम इसी कभी में नेकडाइज से अब्दर्ब नहीं कर सक करती हैं तो मेक चूर कि आप कोस्मिक नोमैड को भी सब्सक्राइब करने हैं